चाहे आपको अननोन पर्सन को मैनिफेस्ट करना है या फिर किसी नोन पर्सन को मैनिफेस्ट करना है, चाहे लव मैरिज मैनिफेस्ट करनी है या अरेंज मैरिज मैनिफेस्ट करनी है, आज इन दोनों टॉपिक के बारे में एक ही वीडियो में बात होने वाली है, how to manifest marriage. बहुत ही ब्यूटीफुल टॉपिक है, आप सब लोगों की डिमांड थी, तो I hope अगर मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रही हूँ, आप लोगों के कहने पे इतने सारे टॉपिक लेके आ रही हूँ, तो ये आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट करना है ताकि मैं आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट्स का रिप्लाई दे पाऊँ। और जो आपकी जितनी भी चीज़ें जो आप मुझसे वीडियोस बनवाना चाहते हैं, जो टॉपिक हैं law of attraction के, उनसे रिलेटेड वीडियोस के टॉपिक भी आप कमेंट कर सकते हैं, उनके लिए बेशक मैं नोट डाउन करूँगी और जल्दी उनसे रिलेटेड टॉपिक्स आने वाले हैं। किसी भी रिश्ते में शादी को मैनिफेस्ट करना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। शादी ज़िंदगी की एक ऐसी चीज़, एक ऐसा पड़ाव जहां हम सबकी अपनी अपनी एक्सपेक्टेशन रहती है अपने अपने पार्टनर्स के साथ। लेकिन अगर आप शादी को मैनिफेस्ट करना चाहते हो तो पहली तो मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी बता दूं कि आपको क्या चीज़ें देखना, करना, सुनना बंद करना पड़ेगा अगर आप किसी रिश्ते में शादी को मैनिफेस्ट कर रहे हो, स्पेशली अपने लवर के साथ शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो या फिर आप एक ब्यूटीफुल सी अरेंज मैरिज मैनिफेस्ट कर रहे हो, तब भी ये चीज़ें दोनों चीज़ों में काम करने वाली हैं। सो गाइज़, अगर आप अपने लवर्स के साथ शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो या फिर अगर आप किसी अननोन पर्सन के साथ शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो, तो दोनों चीज़ों के लिए क्या टेक्निक करनी है एक ही वीडियो में मैं कवर करूँगी। अलग अलग वीडियोस बहुत ज़्यादा एक ही टॉपिक से रिलेटेड बनाने में थोड़ा सा मुश्किल होता है और कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर सेम टॉपिक और सेम टेक्निक दोनों अलग अलग चीज़ों में बताई जाएँ। इससे बेटर है एक ही वीडियो में कुछ टेक्निक्स जो काम करती हैं वो टेक्निक्स आपके साथ मैं शेयर करूं। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आप जितने भी जो ये ड्रामा सीरियल्स देखते हैं, जो बहुत ज़्यादा रोने धोने वाले सीरियल्स होते हैं, या फिर कुछ लोग के काफ़ी पसंदीदा शो होते हैं, क्राइम शोज़ वो देखते हैं, कुछ लोगों को आजकल जितना एक फैशन, एक ट्रेंड चल गया है डिवोर्स टाइप का ट्रेंड, ये सब तमाम चीज़ें आपको इन न्यूज़ से, इन खबर से खुद को दूर रखना है। जो लोग अक्सर ये कहते हैं शादी ज़िंदगी बर्बाद कर देती है, शादी तो बहुत बेकार चीज़ होती है, शादी के पहले की ज़िंदगी बहुत अच्छी होती है, शादी के बाद की ज़िंदगी बहुत बर्बाद होती है, ऐसे लोगों की बातें थोड़ा कम सुने तो बेटर होगा, क्योंकि ऐसे दुनिया में बहुत से एग्जाम्पल हैं जहां हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को सपोर्ट करके आज भी चल रहे हैं। आप इस तरीके की चीज़ें सुनें, इस तरीके की स्टोरीज़ अपने लाइफ में शामिल करें, वेडिंग से रिलेटेड अच्छे गाने सुनने की कोशिश करें, ओवर ड्रामेटिक पिक्चर्स देखने से बचें जिनकी हैप्पी एंडिंग ही नहीं होती। ये बहुत छोटी छोटी बारीकी चीज़ें हैं जो आपको अपनी ज़िंदगी से रिमूव करना होगा, स्पेशली अगर आप एक शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Now let's start what is technique about शादी। ठीक है, आप शादी अगर मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने स्पेसिफिक पार्टनर के साथ, या फिर अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो, XYZ, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है।
अगर सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों के बारे में जो एक कमिटेड रिलेशनशिप में है और जो शादी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। आप गर्ल हो या बॉय या अदर्स, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो तो आपको अपने पार्टनर के साथ वो प्रॉपर हैप्पी एंडिंग जीनी होगी। आपको यह अफर्म करना होगा कि मैं और मेरा स्पेसिफिक पार्टनर, हम दोनों की फैमिली की ब्लेसिंग के साथ हैप्पीली मैरिड हैं, हम दोनों की फैमिली की ब्लेसिंग के साथ हम दोनों की शादी एक दूसरे के साथ हो चुकी है। इस तरीके की आप उस फिल इन the blanks में अपना और अपने पार्टनर का नाम लेके बोल सकते हैं ये अफर्मेशन। सेकेंड टेक्निक है स्क्रिप्टिंग टेक्निक। आपको एक स्टोरी क्रिएट करना होगा जहाँ पे ये इमेजिन करना होगा कि आपके और आपके पार्टनर की शादी हो चुकी है, आप दोनों न्यू घर में रह रहे हो, आप लोगों का रिलेशनशिप बहुत अच्छा है। इमेजिन कीजिए और चीज़ों को अच्छी तरीके से लिखिए। अगर आपको इमेजिनेशन प्रॉब्लम है या मैनिफेस्टेशन प्रॉब्लम है, किसी भी प्रकार की दिक्कत हो रही है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा अपकमिंग वर्कशॉप जो कि है बॉडी स्कैन मेडिटेशन। ये मेडिटेशन नेक्स्ट 7 डेज़ चलने वाला है और 7 दिन तक आपके सबकॉन्शियस माइंड के हर एक हिस्से पे अलग अलग तरीके से मेडिटेशन का असर अफर्मेशन और टेक्निक के ज़रिए हीलिंग प्रोसेस दी जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन नेक्स्ट 7 डेज़ वर्कशॉप को ज्वाइन करने में तो उसकी बुकिंग डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। अगर आप शादी मैनिफेस्ट कर रहे हो स्पेसिफिक पार्टनर के साथ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मेडिटेशन है। आपको डेली रात को सोने से पहले अपने पार्टनर की फ़ोटो को देखना है और महसूस करना है कि आप लोग एक साथ, आप लोगों की शादी हो चुकी है, आप लोग एक साथ डिनर कर रहे हो, आप लोग एक साथ बाहर घूमने जा रहे हो। इन तमाम चीज़ों को आपको विजुलाइज़ करना है जो आप अपने पार्टनर के साथ आने वाले फ्यूचर में देखना चाहते हो। सेकंड बात करते हैं जो एक अननोन पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहा है, अरेंज मैरिज को मैनिफेस्ट करना चाहता है, उसको एक लिस्ट प्रिपेयर करनी है, उसके पार्टनर की लिस्ट। उसका पार्टनर क्या होगा, कैसा होगा, उसकी हाइट कितनी होगी, उसका नेचर कैसा होगा, उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड कैसा होगा। 10 से 12 पॉइंट उसको अपनी कॉपी में लिख लेने हैं और सेम पॉइंट्स का एक इमेजिनरी पर्सन अपने दिमाग में क्रिएट करना है और आपको ये इमेजिन करना है कि ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। आपको दोनों को, चाहे अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो, एक अफर्मेशंस अपने साथ रखनी है कि I am happily married with my desired person, I am happily married with my desired person, I am happily married with my desired person. इस अफर्मेशंस को 24 घंटे में आप 24 से भी ज़्यादा बार अपनी ज़िंदगी में रिपीट कर सकते हो। याद रखें, जब तक आप इन टेक्निक्स को बिना फीलिंग के साथ करोगे, कोई भी टेक्निक आपके लिए काम नहीं करेगी। आपको एंड में जीना है, आपको ये विजुलाइज़ करते हुए जीना है कि यस, मेरी लाइफ में ये डिज़ायर पार्टनर है। इस तरीके की चीज़ें विजुलाइज़ करोगे तो चीज़ें बहुत आसानी से विजुलाइज़ होंगी। Thank you so much for watching.